हेलो फ्रेंड्स उर्मला क्रेशन में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेक्या यूँ एक न्यू डिजाइन रिंग प्रेटर की जिसको हम गर पे बनाएंगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं सिबसे पहले में यहां पे एक एंडिय फकर गोल बोड लिया है और फिर यहां पर इम इसका बेस बना रही हूँ , इसमें एस्टेंड बना रही हूँ तो यह मैंने इस्टेंड की रबर लगादियाैं अब हम इसको सिदा कर लेंगे और इस पर मैने वेल बेट का कपड़ा पेस्ट करा हैór अब हम जो एक्ष्टमेक अपड़ है उसको कट कर देंगे और गुलू की मदद से आंग इसको चारो तरफ किनारे किनारे पेस्ट कर देंगे अब हम एक मोतिकी लेज लेंगे और इसको चारो तरफ हम इसको गुलू की मदद से पेस्ट कर देंगे अब हम रिंग प्रेटर बनाने के लिए यह चार यह बोड तयार करेंगे इस तरह के स्टेंट तयार करेंगे जो दो मैंने कर लिये हैं और तीस रह में आपको यहां पर बता रही हूं यहां पर मैंने एक सिल्वर कलर की लेस लियां और इसको मैं गुलूस की मदद से पेस्ट करूँगी और इसके उपरर मैंने 1.5 इंच की गोलडन की लेस लियां और उसको पेस्ट करूँगी अब हम सबसे पहले बड़े वाले पीस को यहां पे पेस्ट करेंगे जो कि वीडियो में आपको दीख रहा है कि मैं इसको कैसे पेस्ट कर रही हूँ और इसी तरह हम उससे चोटे वाले को और फिर सबसे चोटे वाले को हम पेस्ट करेंगे अब मैं यहां पे पिकोक का रिंग प्रेटर बना रही हूँ तो मैं यहां पे पिकोक का स्टेंड बना रही हूँ यह पिकोक जो की थर्मकोल से बनावा है यह मार्किट मेराम से मिलता है और इसको आप घरपे भी बना सकते हैं घरपे बनाने का तरीका मैं बाद भी बताऊंगे आपको अभी हम इसका स्टेंड तेयार कर रहे हैं तो इस पे सबसे पहले मैंने यह काटबुड काट लिया है इस पिर इस पे मैं वेलवेट का कपड़ा पेस्ट करूंगी इस पे आप ग्लु कलर की सीट भी लगा सकते हैं अब हम इसके दोनों किनारे पे अच्छी तरह से लगा कि और इसको पेस्ट कर देंगे हैं और अब हम एक स्टेंड के उपर जो हमने तीने स्टेंड बनाये थे उसमें सबसे बड़े वाले स्टेंड के उपर हम पिकोक पेस्ट कर देंगे और यह मोर पंकल लगा देंगे जो कि आप लिए में देखी रहे हैं झाल झाल अब जो दो इस्टेंड है उस पे में रिंग प्लेटर की जो रिंग रखने की कटोरी आती है उनको डेकोरेशन कर रही हूं मुत्ति लगा के और फिर हम इसक्यों पर पेस्ट कर देंगे झाल अब हम अपनी कलपना के अनुसार इसको लावट से डेकोरेशन करेंगे जैसा कि मैंने कुछ इस तरह से कर रहा है आप देखिए झाल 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 प झाल झाल आप लोगों को ये रिंग प्लेटर कैसा लगा मुझे जरूर बताना अब मैंने इस पे LED लगा दी है ठेंक यू बाई बाई